भाविना पटेल पैरा ओलंपिक फाइनल में पहुंचने वाली भारत की पहली टेबल टेनिस खिलाड़ी बन गई है। उन्होंने शनिवार को टोक्यो खेलों में महिला एकल क्लास चार वर्ग के सेमीफाइनल में चीन की झांग मियाओ को मात दी। अब वो गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचने से महज एक कदम दूर है। इन खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रतिबद्ध भारतीय दल के लिए अच्छी शुरुआत हुई है। जीत के बाद 34 साल की भाविना ने कहा कि मैंने सेमीफाइनल में चीनी खिलाड़ी को हराया है। अगर आप चाह ले तो कुछ भी असंभव नहीं होता। गुजरात के मेहसाना की भाविना पटेल अब खिताबी मुकाबले में 29 अगस्त को उतरेगी, जहां उनका सामना चीन की झाओ यिंग से होगा। ये मैच भारतीय समयानुसार सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू होगा। एक छोटी परचून की दुकान चलाने वाले हसमुख भाई पटेल की बेटी भाविना को पदक का दावेदार भी नहीं माना जा रहा था, लेकिन उन्होंने अपने प्रदर्शन से इतिहास रच दिया। 12 साल की उम्र में भाविना पोलियो का शिकार हुई थी। शुक्रवार को पैरा ओलंपिक सेमीफाइनल में पहुंचने वाली भारत की वो पहली टेबल टेनिस खिलाड़ी बन गई थी। उन्होंने क्वार्टर फाइनल में सर्बिया की बोरिस्लावा पेरिच रांकोविच को 11-5, 11-6, 11-7 से हराकर टेबल टेनिस में भारत के लिए पदक पक्का कर लिया था।